नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, government medical college and hospital Chandigarh की BscNursing और पैरामेडिकल कोर्सेज का आपके एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिर से स्टार्ट कर दिए गए। पहले आपके जो एप्लीकेशन फॉर्म थे उसने क्लोज कर दिया गया था और साथ ही आपकी जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन की जो डेट थी उसे भी एक्सटेंड कर दिया गया था। अभी आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देख सकते हैं कि आपका जो रिवाइज्ड एडमिशन शेड्यूल है बीएससी पैरामेडिकल और BSc MLT, BSc x-ray, BSc anaesthesia, OT, optometry, BscNursing के लिए 2022-23 सेशन के लिए आपका शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे भी इसके मैंने eligibility criteria, seat matrix, fees क्या रहेगी, सारा डिटेल में ऑलरेडी वीडियोस में आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। तो आप वो वीडियोस देख सकते हैं जिससे कि आपके जो भी डाउट है वो सारे डाउट आपके मन में ना रहे और आप इजीली आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सके। ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर इनके नोटिफिकेशन की बात की जाए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रोस्पेक्ट भी इनका जारी किया हुआ है और आपका एडमिशन नोटिस Bscnursing और पैरामेडिकल कोर्सेज 2022 सेशन के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे भी दिया गया है। अगर यहाँ पे पिछले शेड्यूल की अगर बात की जाए तो आपके एप्लीकेशन फॉर्म है वो चार आठ दो हज़ार बाईस से पंद्रह आठ दो हज़ार बाईस तक आपके एप्लीकेशन फॉर्म रिक्वायर्ड किए गए थे। एंट्रेंस एग्जामिनेशन है वो आपका यहाँ पे सत्ताईस आठ दो हज़ार बाईस को था, लेकिन इसे एक्सटेंड कर दिया गया था। अभी जो न्यू शेड्यूल आपका जारी किया गया है तो इस नोटिस में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो आपका न्यू शेड्यूल है Bsc Nursing paramedical courses 2022 session के लिए, इसमें कौन-कौन से कोर्सेज रहेंगे। ऑप्टोमेट्री रहेगा, नर्सिंग रहेगा, आपका मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी रहेगा, medical technology x-ray, medical technology anaesthesia and operation theatre techniques. ये गवर्नमेंट कॉलेज के लिए एक ही कॉलेज है जिसमें ये सारे कोर्सेज के लिए आपका एडमिशन प्रोसीजर कंप्लीट किया जाएगा और उसके लिए आपको एंट्रेंस टेस्ट है वो देना होगा। अब आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आप कब से कब तक फिल कर सकते हैं, तो सात नौ दो हज़ार बाईस से वापस से स्टार्ट किए गए बारह नौ दो हज़ार बाईस चार बजे तक आप अपना फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। तो आपके पास में काफ़ी कम समय बचा है। आप official website G M C H dot G O V dot in इस वेबसाइट पे जाके एडमिशन वाले सेक्शन में जाएंगे तो एडमिशन वाले सेक्शन के अंडर आपको पैरामेड बीएससी पैरामेडिकल 2022 का आपको लिंक दिखाई देगा। वहाँ पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको सारे कैंडिडेट लॉगिन रजिस्ट्रेशन वाले सारे लिंक आपको वहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। तो यहाँ पे नए शेड्यूल में आप देख सकते हैं जो आपका सात नौ दो हज़ार बाईस से बारह नौ बारह नौ तक आप अप्लाई कर सकते हैं। लिस्ट जो कैंडिडेट जिन्होंने अप्लाई किया एंट्रेंस टेस्ट के लिए, उन जो एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट पंद्रह नौ दो हज़ार बाईस को जारी की जाएगी और सत्रह नौ दो हज़ार बाईस को आपका एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया जाएगा। अब आपकी एंट्रेंस टेस्ट की बात करें तो तेईस नौ दो हज़ार बाईस को आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा, तीन बजे से पाँच बजे के बीच में दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा और सत्ताईस नौ दो हज़ार बाईस को आपका रिजल्ट है वो जारी कर दिया जाएगा।
जो क्वालिफाइड कैंडिडेट है तो उनकी लिस्ट है वो उनतीस नौ दो हज़ार बाईस से आठ दस दो हज़ार बाईस के बीच में अपना जो सर्टिफिकेट वगैरह है, डॉक्यूमेंट वगैरह है, जो पार्ट सेकंड होता है, वो आपको अपलोड करना रहेगा। तो इसके आगे की प्रोसेस के लिए आप ये शेड्यूल दिया गया है, इसका आप स्क्रीनशॉट लेके अच्छे से समझ सकते हैं कि, लेकिन आपका जो एंट्रेंस टेस्ट है वो तेईस नौ दो हज़ार बाईस को आपका कंडक्ट करवाया जाएगा और लास्ट डेट आपकी बारह नौ दो हज़ार बाईस है अप्लाई करने के लिए। ऑल इंडिया कैंडिडेट सभी अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो दो हज़ार रुपये आपके जो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग नहीं करते हैं उनके लिए है हज़ार रुपये एससी कैटेगरी के लिए, केवल एससी कैटेगरी के लिए हज़ार रुपये, बाकी अदर कैटेगरी के लिए दो हज़ार रुपये आपको एप्लीकेशन फ़ीस है वो पे करनी रहेगी। अब आपका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा उसमें आपका मिनिमम जो क्वालिफाइंग स्कोर है वो आपको करना ज़रूरी रहेगा, तो आप एलिजिबल रहेंगे काउंसलिंग पार्टिसिपेट करने के लिए। वैसे एडमिशन आपका मेरिट बेस पे ही होगा। जनरल कैटेगरी के लिए 45% से ज़्यादा आपको स्कोर करना होगा, एससी कैटेगरी के लिए 40% से ज़्यादा स्कोर आपको जो जी सेट आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन होगा उसमें आपको करना रहेगा। अब यहाँ पे आप एक बार सीट मैट्रिक्स देख लीजिए, बीएससी मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी। तो इसमें होता क्या है कि ये चंडीगढ़ का कॉलेज है, तो चंडीगढ़ के जो कैंडिडेट हैं, केवल चंडीगढ़ के, क्योंकि चंडीगढ़ एक यूटी यूनियन टेरिटरी है, केंद्र शासित प्रदेश है, तो वहाँ के जो कैंडिडेट हो तो उनको 85% सीटों में रिजर्वेशन मिलेगा। बाकी चंडीगढ़ के अलावा जो सारे कैंडिडेट हैं ऑल ओवर इंडिया से या चंडीगढ़ के बाहर के जो भी कैंडिडेट हैं, तो उनको 15% रिजर्वेशन मिलेगा। मतलब कि जो टोटल सीटें हैं उनमें 15% जो सीट रिजर्वेशन है वो ऑल इंडिया कैंडिडेट के लिए और 85% सीट रिजर्वेशन वो केवल चंडीगढ़ कैंडिडेट के लिए, चंडीगढ़ पूल और जनरल पूल, ये दो पूल रखे गए हैं आपके। तो यहाँ पे मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी में आप देख सकते हैं, यहाँ पे 85% जो 10 सीटें हैं वो चंडीगढ़ कैंडिडेट के लिए हैं और दो सीटें सभी कैंडिडेट के लिए हैं। टोटल आपकी 12 सीटें हैं। इसी तरीके से सभी जो आपके दिए गए हैं कोर्सेज, उन सभी में इसी तरीके से ही आपका सीट डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जो मेडिकल टेक्नोलॉजी एक्सरे कोर्सेज है, इसमें 10 सीट दी गई है चंडीगढ़ कैंडिडेट के लिए और बाकी अदर के लिए दो सीट दी गई है, तो टोटल आपकी 12 सीटें हैं एक्सरे कोर्सेज के लिए। अब anaesthesia and operation theatre courses के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इसमें 14 सीटें हैं वो चंडीगढ़ पूल कैंडिडेट के लिए हैं, दो सीटें आपकी जनरल पूल के लिए हैं, तो टोटल आप यहाँ पे देख सकते हैं जो सीटें हो जाएगी आपकी 16 सीटें आपकी यहाँ पे दी गई है। ऑप्टोमेट्री कोर्स के लिए आपकी टोटल सीट्स आपकी चार है, जिसमें तीन सीट चंडीगढ़ पूल कैंडिडेट के लिए, एक सीट जनरल पूल कैंडिडेट के लिए है, तो ये चार सीटें हैं आपकी। अब यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा सीटें हैं वो है आपकी बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए। बीएससी नर्सिंग कोर्स के लिए टोटल सीट आपकी 60 है, गवर्नमेंट कॉलेज है तो लिमिटेड सीटें ही रहेगी। इसमें 85% जो सीट है वो चंडीगढ़ पूल कैंडिडेट जो चंडीगढ़ के रेजिडेंट है उनके लिए है, तो उसमें 51 सीटें इनको दी गई है और 15% सीटें जो जनरल पूल है ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट है उनके लिए 9 सीटें आपकी यहाँ पे दी गई है। तो इस तरीके से ये सीट डिस्ट्रीब्यूशन आपको देखने को मिलेगा। अब आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन की अगर बात की जाए तो English मीडियम में आपका पेपर होगा, 100 आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे, हर एक क्वेश्चन का एक मार्क्स रहेगा, नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है, दो घंटे का आपको टाइम दिया जाएगा।
और इसमें आपको 45 परसेंट क्वालिफाइंग स्कोर करना होगा जनरल कैटेगरी को और एससी कैटेगरी को 40 परसेंट आपको करना रहेगा। Syllabus क्या रहने वाला है? Syllabus आपका PhyCOTS, CHEMISTRY और BIOLOGY, 11th और 12th NCERT Based आपका Syllabus रहेगा। इसमें कौन से सब्जेक्ट से कितने कितने क्वेश्चन आएंगे? तो BIOLOGY से आपकी 50 क्वेश्चन आएंगे, PhyCOTS से 25 और CHEMISTRY से 25, तो टोटल 100 क्वेश्चन आएंगे केवल तीन ही सब्जेक्ट से। इसके अलावा आपके अदर कोई सब्जेक्ट से नहीं आएंगे। अब आपको जो इतना कम समय बचा है, I hope आपने अच्छे से प्रिपरेशन भी कर रखी हुई, क्योंकि काफ़ी सारे कैंडिडेट जिन्होंने नीट का एग्जाम भी दे रखा है। तो लास्ट टाइम में आप अपनी प्रिपरेशन किस तरीके से करें? तो दोस्तों लास्ट टाइम में अगर आपको प्रिपरेशन करनी है तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस आपको करना रहेगा, क्योंकि आपकी ऑलरेडी जो थ्योरी है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब जितनी ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतना ही अच्छा आप स्कोर गेन कर पाएंगे। गवर्नमेंट कॉलेज है, ईजिली आपका सिलेक्शन हो पाना मुश्किल रहेगा, तो आपको अच्छा स्कोर करना रहेगा। ये क्वालिफाइंग स्कोर पर ध्यान ना दें, आप जितना अच्छा स्कोर करेंगे 85 या 80 प्लस आप स्कोर करेंगे तो ही आप इसमें अपना सिलेक्शन वो सुनिश्चित कर पाएंगे। लास्ट टाइम में प्रिपरेशन के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में OBJECTIVE BOOK दे रखी है, जिसमें PhyCOTS, CHEMISTRY और BIOLOGY 11th और 12th NCERT Based Complete Syllabus दिया गया है। अगर आप उसको अच्छे से फॉलो कर लेते हो तो 100% मैं श्योरिटी के साथ कहता हूँ दोस्तों, आप अपना सिलेक्शन है वो सुनिश्चित कर लोगे। तो दोस्तों ये 3 इन 1 OBJECTIVE E BOOK है, जिसमें आपको तीनों सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे, PhyCOTS, CHEMISTRY और BIOLOGY। NCERT Based है, 11th 12th NCERT का Complete Syllabus है, हर एक क्वेश्चन का डिटेल आंसर और सॉल्यूशन दिया गया। English लैंग्वेज में आपको मिलेगी, ई बुक फॉर्मेट में आपको ये बुक है वो मिलेगी। आप इसको अवेल कर सकते हैं। इसको जो कैंडिडेट अवेल करके अच्छे से फॉलो करेगा 100% आप अपना सिलेक्शन है और सारे के सारे क्वेश्चन आपको इसी में से ही देखने को मिलेंगे। अवेल किस तरीके से कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल सी प्रोसेस है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। वैसे थ्योरी बेस्ड बुक का भी प्रोवाइड करवा रखा है, लेकिन लास्ट टाइम में केवल आप OBJECTIVE BOOK को ही फॉलो करें, थ्योरी फॉलो करने की आपको अभी कोई आवश्यकता नहीं है। तो आपको सिंपली बाय नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही बाय नाउ पे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा। ये जरूर चेक कर लीजिए कि आप OBJECTIVE BOOK अवेल कर रहे हैं या सब्जेक्टिव बुक, जो थ्योरी बेस्ड बुक है। तो OBJECTIVE BOOK आपको अवेल करनी है, अपना नेम फिल करना है यहाँ पे, फिर अपनी एक्टिव ईमेल आईडी, जो ईमेल आईडी आपकी एक्टिव जिसके आपके पास में पासवर्ड हो, फिर कॉन्टैक्ट डिटेल्स यहाँ पे आपको फिल करनी है और फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे पेमेंट के लिए पूछा जाएगा, PhonePe, Paytm, debit card, credit card, net banking, जो मोड उसे पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में आपको डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप अपनी ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से नहीं कर पाते तो जो ईमेल आईडी यहाँ आपने फिल की थी, इस ईमेल पे भी आपको एक पेमेंट कंफर्मेशन का मेल सेंड किया जाता है, उस ईमेल से भी आप अपनी ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो, कोई भी इशू हो, Comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। Instagram फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं। Instagram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, या मेरी जो पर्सनल Telegram आईडी है at the rate S C triple O seven, इस पर मैसेज करके भी आप जानकारी ले सकते हैं। I hope video आपके लिए यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।